हेलो दोस्तों, Aakar IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं VIVEK PARMAR आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है, अभी हाल ही में आपने सुना होगा इजराइल और पैलेस्टाइन, मतलब इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में जो ये लड़ाई हो रही है, आखिर इसका मुख्य कारण क्या है? क्या हो रहा है कि इतना भीषण एक युद्ध दोनों में शुरू हो गया है और इजराइल ने भी ये वॉर डिक्लेयर कर दिया है। अब कभी भी अगर देखें, जैसे हम लोग इस तरह की जब तस्वीरें देखते हैं जो झकझोर कर रख देती है, अब देखिए आप, ये है वह हालात तो जो इजराइल और गाजा पट्टी यानी फिलिस्तीन के क्षेत्र, दोनों क्षेत्रों में जो एक दूसरे की तरफ से बमबारी की जा रही है, रॉकेट दागे जा रहे हैं, ये सब बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी को, मानवता को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रही है। तो क्या हुआ था 7 अक्टूबर को सुबह साढ़े छः बजे जो 5000 रॉकेट हमास की तरफ से दागे गए इजराइल के उसमें, और कई सारे हमास के लड़ाके वहां की सड़कों पर उतरे, कई लोगों को बंदी बनाया, कई लोगों को गोलियों से भून दिया गया। आखिर इस पूरी लड़ाई की जड़ क्या है, इस लड़ाई की शुरुआत क्या है, कौन-कौन से कारण हैं इस लड़ाई के लिए, आज का हमारा मुख्य मुद्दा यही है। इसमें हम वो सारे के सारे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो डिस्कस करेंगे कि आखिर इजराइल और फिलिस्तीन के पीछे लड़ाई के मुख्य वजह क्या है और फिलहाल इतना बड़ा हमला उन्होंने क्यों किया, इसके भी कारण को हम जानेंगे। एक ये भी चीज़ देखें कि इसमें आगे के रास्ते क्या हो सकते हैं इसके लिए। तो चलिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं कि सबसे ये जो इजराइल और पैलेस्टाइन वाला आखिर है क्या झगड़ा, लेकिन उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पहले आपको एक नक्शा समझना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग इसको अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए ये है हमारा पूरा जो धरती का मैप है, पूरा जितने भी इसमें देश हैं शामिल। आप अगर हम चलें, पहले मैं आपको बता दूं कि ये लड़ाई हो कहाँ रही है। तो ये है हमारा प्यारा भारत देश, दिस इज इंडिया, है ना, ये भारत है। तो भारत से जरा आप पश्चिम में आ जाइए, इस तरफ जब आप पश्चिम में आएंगे तो मैं एक हिस्सा मार्क कर रहा हूं, ये पर्टिकुलर हिस्सा, बस यही ये पूरी लड़ाई इस हिस्से में हो रही है। अब ये क्या है इस सब तरफ देखेंगे, पर पहले आपको कम से कम ये समझ में आ जाए कि जिस हिस्से की मैं बात कर रहा हूं वो हिस्सा आखिर है कहां। तो वो हिस्सा इंडिया के वेस्ट में है। इसके आसपास अगर आप देश देखेंगे, अभी मैं इसका पूरा एक बड़ा मैप करके लाऊंगा। तो भारत के पश्चिम में एशिया का सबसे पश्चिमी हिस्सा और अफ्रीका के से जुड़ा हुआ हिस्सा, ये वो हिस्सा है मेन जहां पर ये लड़ाई चल रही है। तो ये अगर हम ध्यान से अब देखें तो इसका एक बड़ा क्लोजअप मैप लेते हैं हम लोग। ये है इजराइल का नक्शा। तो उस जो हिस्से को मा-, मैंने मार्क किया था ये वो पूरा नक्शा है। अब पहले आप ये समझ लीजिए कि इजराइल का नाम बार-बार जब वो जो आ रहा है वो इजराइल कौन सा देश है। तो ये है वो इजराइल देश जो मैंने मार्क किया है, दिस इज इजराइल, ये इजराइल देश है। इस इजराइल में एक छोटा सा ये हिस्सा है, यहीं पर देखिएगा बहुत ध्यान से, ये मैंने मार्क कर दिया पूरा, ये इसी को गाजा पट्टी कहते हैं। जो आप लोग न्यूज में सुन रहे हैं गाजा पट्टी, गाजा स्ट्रिप, ये वही गाजा पट्टी है।
ये गाजा पट्टी असल में सात से आठ किलोमीटर चौड़ी है, मतलब अगर इसका मैं क्षेत्रफल देखूँ तो सेवन टू एट किलोमीटर, सात से आठ किलोमीटर है, कहीं कहीं दस किलोमीटर। तो रफली अगर हम माने तो दस किलोमीटर ये मैक्सिमम चौड़ी है और पैंतालीस किलोमीटर लंबी है। मतलब ये मैं मान सकता हूं कि अगर ये गाजा पट्टी है तो लगभग 45 किलोमीटर और 7 से 10 किलोमीटर इसकी विड्थ है। इतने क्षेत्र को गाजा पट्टी या गाजा स्ट्रिप कहते हैं। इसमें 20 लाख के आसपास इनकी जनसंख्या है। अगर हम देखें ये इजराइल में एक और हिस्सा जो ये वाला आपको दिख रहा है, इसको वेस्ट बैंक कहते हैं, क्योंकि बार-बार इनके नाम आएंगे तो आपको पता होना चाहिए चीजें कहां की हम बात कर रहे हैं। वेस्ट बैंक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहां एक नदी बहती है, जॉर्डन नदी। उस जॉर्डन नदी के ये पश्चिम में है, जॉर्डन नदी के पश्चिम में है, इसीलिए इसको पश्चिमी किनारा या वेस्ट बैंक कहते हैं। तो ये दो पे आप ध्यान रखिएगा जिन जिन को मैंने बता रखा है, ये है वेस्ट बैंक और ये कौन सा है, गाजा पट्टी, क्योंकि इन्हीं में जनरली फिलिस्तीन के मुख्य वो दो संगठन हैं जिनकी मैं बार-बार बात करूंगा। ठीक है, अब थोड़ा सा हम नक्शा देखें कि इसके इस तरफ कौन है, तो एक देश है जिसको जॉर्डन कहते हैं। इजराइल के ईस्ट में अगर हम देखें तो जॉर्डन कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट में देखें तो सीरिया एक देश है, ऊपर देखेंगे तो लेबनान एक देश है नॉर्थ में, और इधर मिस्र या इजिप्ट जिसको हम कहते हैं। तो इजराइल के वेस्ट में इजिप्ट है, इधर देखेंगे जॉर्डन है, उधर सीरिया है, उधर लेबनान है, और ये है पूरा भूमध्य सागर, पूरा एक सागर जिसको मेडिटेरेनियन सी कहते हैं। ये तो हो गई उसकी ज्योग्राफी। अब इस लड़ाई का मुख्य कारण क्या है, फिलहाल क्या हुआ मैं ये बता दूं। इस गाजा स्ट्रिप से ये पूरा जो इजराइल है, इस इजराइल में यहां से वो साढ़े छह बजे सात अक्टूबर को पांच हजार रॉकेट दागे गए। यहीं से बाइक से या पैराग्लाइडिंग, पैराग्लाइडिंग होता है जो बहुत नीचे उड़ सकता है, दो दो तीन तीन लोग उसमें बैठकर जाते हैं, तो ये रडार में इतनी आसानी से पकड़ में नहीं आते हैं, इसलिए उन्होंने पैराग्लाइडिंग का इस्तेमाल किया, बाइक से वो लोग आए। तो ये इतनी प्लानिंग, बहुत लंबी प्लानिंग इनकी जो थी, ये क्यों हुई, इसकी वजह आज हम जानते हैं। तो I hope कि आपको पूरा नक्शा समझ में आ गया होगा फिलहाल कहां से रॉकेट या इजराइल के बॉर्डर में दागे गए। लेकिन ये बहुत ज़्यादा, लगभग 250 से 300 लोगों की मृत्यु तो उसी दिन हुई। आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, लगभग 3000 से ज़्यादा मौतें हो चुकी है दोनों क्षेत्रों में, क्योंकि अब रिटेलिएशन में इजराइल ने भी आक्रमण किया है। तो ये इनकी देखिए मुख्य वजह क्या है, इसको जानने के लिए हम इसको डिकोड करते हैं। सबसे पहले आपको उसमें क्रोनोलॉजी से समझना होगा, बहुत ध्यान से समझना होगा ये इवेंट क्या है। तो देखिए मैं आपको बताता हूं, अठारह में इसकी शुरुआत होती है। दो इसके कारण है, एक कारण है क्षेत्र, मैं पहले बड़े लेवल पर बता दूं, और दूसरा कारण है धर्म। क्षेत्र और धार्मिक रीजन, ये दोनों की ये लड़ाई है जो इजराइल और फिलिस्तीन की आज लड़ाई बनी है। सबसे प्रमुख कारण के लिए हमें पांच इवेंट को समझना होगा। अठारह में शुरुआत हुई थी। क्या हुआ, यहां पर जितने भी दो धर्मों के लोग हैं, देखिए जैसे खास करके अगर मैं ये इजिप्ट बोलूं, जॉर्डन, सीरिया, लेबनान, ये जितने भी मैंने देश बताए, इन सबको अरब देश कहते हैं।
अरब देश का मतलब है यहाँ पर अरबी भाषा बोलने वाले या हम कहें मेनली ज़्यादातर मुख्यतः यहाँ पर इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग हैं। लेकिन अगर मैं इजराइल में कहूँ तो इजराइल में यहूदी धर्म को मानने वाले लोग हैं। तो ये भी आपको जानना होगा, जितने भी आसपास के देश है ये इस्लाम धर्म को मानने वाले हैं, इजराइल में यहूदी ज्यूस जिनको हम कहते हैं वो लोग हैं, है ना। इसके बाद भी और भी जैसे सऊदी अरब है, यूएई है, ये सब के सब लोग भी अरब देश के अंदर आते हैं। तो इजराइल में यहूदी जो है ये क्या हुआ, अठारह में यहाँ इनका उत्पीड़न चल रहा था, या हम कह सकते हैं यहूदियों को परेशान किया जा रहा था। तो इन यहूदियों ने क्या किया, एक संगठन बनाया, एक आंदोलन किया, जायोनी आंदोलन। यहीं से शुरुआत होती है जायोनी आंदोलन। इन यहूदियों ने सोचा कि हम लोग अपने यहूदियों के भले के लिए, हमें जो लोग परेशान कर रहे हैं उनके लिए हम एक संगठन बनाते हैं ताकि हम अपनी स्थिति को सुधार सकें। और ये जायोनी आंदोलन उस समय सफल भी हुआ और इजराइल ने धीरे धीरे मतलब यहूदी लोगों का यहाँ प्रभुत्व स्थापित होने लगा। लेकिन कालांतर जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, जैसे 1914 में विश्व युद्ध हुआ, उस विश्व युद्ध के दो साल बाद ब्रिटेन और फ्रांस आते हैं। ब्रिटेन और फ्रांस दोनों ने एक साइक्स पिकॉट नाम का एक समझौता हस्ताक्षर किया, जिसके तहत फिलिस्तीन जो क्षेत्र है, ये जितने भी क्षेत्र हैं, इन क्षेत्र पर ब्रिटिश का कब्जा हो जाएगा जैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर या प्रथम विश्व युद्ध खत्म होगा। तो प्रथम विश्व युद्ध खत्म होने के बाद ब्रिटेन ने इस फिलिस्तीन क्षेत्र पे पूरे अपने कब्जे का वो एक साइन कर लिया समझौता साइक्स पिकॉट जो 1916 में हुआ। फिर धीरे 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 क्या हुआ, विश्व युद्ध हो या पहले कहीं भी कोई भी हो, जब भी इनका उत्पीड़न होता तो ये लोग यहीं इसी क्षेत्र में आकर बसने लगे। कौन? यहूदी लोग। अब यहूदी यहाँ बसने लगे तो आसपास जो इस्लामिक जितने भी अरब कंट्रीज हैं, इन लोगों को ये कतई मान्य नहीं था कि यहाँ पर ये यहूदी लोग आए। तो धीरे धीरे इनके बीच में वो लड़ाई चलती गई कि हम यहूदियों को यहाँ नहीं रहने देंगे। और अगर आगे बढ़े तो 1917 में एक बाल्फोर डिक्लेरेशन आता है। यहाँ जेम्स बाल्फोर, ये ब्रिटेन के ही एक फॉरेन सेक्रेटरी, विदेश सचिव थे। 2 नवंबर 1917 को इन्होंने एक डिक्लेरेशन दिया जिसको बाल्फोर डिक्लेरेशन कहते हैं। बाल्फोर घोषणा पत्र यह थी कि इजराइल को यहूदियों का एक देश या उनको अपनी कुछ जगह वहाँ संगठित करने का अधिकार था। मतलब बाल्फोर डिक्लेरेशन सिंपल यह था कि वो यहूदियों को एक देश की मान्यता देने जा रहे थे, या फिर उसमें यह डिक्लेयर किया गया कि यहूदियों को यहाँ पर रहने का और उनको अपने संगठन बनाने का अधिकार है। इससे ये अरब देश फिर से और चढ़ने लगे कि ऐसा हो गया, ये उनको जगह नहीं देंगे। तो ये धीरे धीरे उस क्षेत्र की लड़ाई शुरू होती है। फिर और अगर हम आगे बढ़ें तो यहाँ से आते हैं 1930 में। 1930 में जर्मनी की अगर बात करें तो हिटलर का वहाँ राज था, नाजी शासन था, और वो नाजी पार्टी का जो शासन था वो यहूदियों के खिलाफ उन्होंने बहुत बर्बरता की। कॉन्सेंट्रेशन कैंप में बहुत से लोगों को बंद कर कर विषैली गैसों के द्वारा मारा गया। तो जर्मनी ने जब उन पर इतना जुल्म किया तो वहाँ से फिर जितने भी यहूदी थे यूरोप से वो भागकर कहाँ गए, इसी क्षेत्र में आने लगे। धीरे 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 यहाँ पर यहूदी बस्तियों का और विशाल या जत्था बनने लगा या उनके और संख्या बढ़ने लगी।
जब यहूदी धीरे धीरे और यहाँ बढ़ने लगे तो इन देशों में और उनके खिलाफ नफरत पैदा हो गई और दोनों के बीच में यह संघर्ष शुरू हो गया, जगह का संघर्ष, कि ये जगह यहूदियों को नहीं देंगे, ये कहते थे ये अरब देश, और ये कहते थे कि यहूदियों का ही ये देश है। यहीं से शुरू होती है। तो आपको एक चीज समझ में आ गई होगी, ये लड़ाई की मुख्य वजह यह है, अठारह में जो उत्पीड़न के बाद इन्होंने यहाँ आए, नाजी के बाद जो जर्मनी या हिटलर के द्वारा प्रताड़ित किए गए यहूदी यहाँ आए, वो इसको अपना एक देश बनाना चाहते हैं, लेकिन आसपास के जितने भी अरब देश हैं ये नहीं चाहते हैं कि ये यहाँ रहे। तो शुरुआत तो ये हुई लड़ाई से। एक दूसरी शुरुआत होती है, ये वेस्ट बैंक में यहाँ एक शहर है जेरूसलम, या जिसको यरूशलेम हिंदी में कहते हैं हम। तो ये जो जेरूशलम देश है, इसमें एक मस्जिद है यहाँ पर, इस इस जगह, इस शहर में अल अक्सा। तो अल अक्सा जो मस्जिद है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कहते हैं मुसलमानों के लिए मक्का और मदीना के बाद तीसरा सबसे धार्मिक पवित्र स्थल ये माना जाता है, अल अक्सा मस्जिद। और आपको अगर पता होगा तो इस जो हमास ने जो इस ऑपरेशन को नाम दिया वो अल अक्सा फ्लड ही दिया है। तो क्या इससे भी उसका कोई कनेक्शन है? बिल्कुल कनेक्शन है। अल अक्सा मस्जिद में 2021 में, अभी हम बताएँगे आपको, इजराइल ने वहाँ उसको खाली करवाने के लिए और वहाँ पर भी बॉम्ब गिराए गए अल अक्सा मस्जिद पे। तो कहते हैं कि यह हमारा एक पवित्र स्थान है जिसको हम हमारे कब्जे में लेंगे, और फिलहाल यहाँ इजराइल कब्जा करना चाहता है। तो एक ये धर्म की भी वो लड़ाई हो गई कि वो जो पवित्र जगह है उस पर ये लोग चाहते हैं कि कब्जा किसका हो, हमास संगठन का, मतलब इस्लामिक जगह का कब्जा हो, और यहूदी चाहते हैं कि वो हमारे कब्जे में ही रहे। 1980 में ही यहूदी ने पूरे यरूशलेम को अपनी राजधानी डिक्लेयर कर दिया था। तो आपको एक बात समझ में आ गई, इस पूरी लड़ाई के पीछे दो वजह हैं। एक तो जगह की लड़ाई की अरब कंट्री चाहते हैं हमारा डोमिनेंस हो, इजराइल चाहता है कि यहाँ यहूदियों का डोमिनेंस हो, और दूसरा वो अल अक्सा मस्जिद जो जेरूसलम में यहाँ पर है, जिस पे पूरे के पूरे दुनिया के मुस्लिम भी क्लेम करते हैं कि ये हमारा पवित्र स्थान है, क्रिश्चियन भी, ईसाई भी क्लेम करते हैं कि ये हमारा पवित्र स्थान है, और उसी पे यहूदी भी क्लेम करते हैं कि ये हमारा पवित्र स्थान है। तो वो दोनों ही इनके पीछे लड़ाई की वजह है। फिर धीरे धीरे क्या होता है, अगर हम और आगे जाएँ 1930 के बाद, तो 1947 में पहली बार यह मामला ब्रिटेन लेकर गया संयुक्त राष्ट्र में कि ये बार बार जो इनकी लड़ाई होती है इसको सुलझा दिया जाए। संयुक्त राष्ट्र ने एक फैसला दिया कि इस पूरे क्षेत्र को दो भागों में बांट दिया जाए, एक भाग तो दे दिया जाए इजराइल को या यहूदियों को, जिसको हम कहते हैं यहूदियों को, और दूसरा भाग दे दिया जाए उन फिलिस्तीनियों को जो लोग ये फिलिस्तीन क्षेत्र के माने जाते हैं, मतलब इस्लाम के जो माने जाते हैं वो समर्थक। तो फिलिस्तीन वाले जो लोग हैं उनको एक क्षेत्र देने की मांग की गई, एक क्षेत्र यहूदियों को देने की मांग की गई। इसको यहूदियों ने तो बिल्कुल मान लिया कि ठीक है हम लोग इस पर एग्री करते हैं, लेकिन इन अरब देशों ने नहीं माना, उन फिलिस्तीनियों ने भी नहीं माना कि ये हमको चाहिए, हमको उनका मानना था पूरा चाहिए, यहाँ से यहूदी बिल्कुल हट जाने चाहिए। तो ये संघर्ष बढ़ता गया और उन्नीस सौ सैंतालीस में, बहुत इंपॉर्टेंट है प्लीज याद रखिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस और 48, मेन तो 48 का साल बोल दीजिए, इस समय एक पहला एक युद्ध होता है।
और 1948 में क्या होता है, ये जो सीरिया आपको दिख रहा है, इधर एक देश है इराक, तो सीरिया, इराक, जॉर्डन, इजिप्ट, मिस्र, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मिस्र, जॉर्डन, इराक, सीरिया, चारों मिलकर, चारों मिलकर चौतरफा आक्रमण कर देते हैं इजराइल पे। लेकिन इजराइल की एक खासियत है, ये टेक्निकली, मतलब ये टेक्निकली और फाइनेंशियली, पैसों के मामले में और एक टेक्नोलॉजी के मामले में ये बहुत एडवांस है इन देशों से। सोचिए आप 1948 में जब चारों देश इस पे आक्रमण करते हैं, इधर से सीरिया ने आक्रमण कर दिया, इधर से जॉर्डन ने आक्रमण कर दिया, इधर से इजिप्ट ने आक्रमण कर दिया, उधर से इराक ने कर दिया, चारों देशों को 1948 में हरा देता है इजराइल मिलके। और चारों देशों को जब हराता है तब परिणाम यह होता है कि जो वो मुख्य सिटी है जेरूसलम, उसका पश्चिमी भाग तो मिल जाता है इजराइल को और पूर्वी भाग किसको मिल जाता है, जॉर्डन को। तो जेरूसलम जो मेन इनका एक धार्मिक स्थान है, उसका पश्चिमी भाग मिल गया इजराइल को और पूर्वी भाग किसको मिल गया, जॉर्डन को। लेकिन इस युद्ध में इजराइल ने चारों देशों को एक साथ हरा दिया। तो और उन लोगों को लगने लगा, अब एक संगठन बनकर आता है यहां से, धीरे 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 क्या होता है, फिलिस्तीन के लोगों को लगने लगा कि ये सरकार या तो कमजोर पड़ रही या हमको अब और दूसरे रास्ते निकालने पड़ेंगे इजराइल को हराने के लिए। तब एक संगठन बनता है और उस संगठन का नाम होता है हमास, जिसके बारे में आप अभी सुन रहे हैं। यह संगठन उन्नीस सौ सड़सठ के आसपास, उन्नीस सौ सतासी के आसपास बनता है। उन्नीस सौ सतासी में एक संगठन बना हमास। अहमद यासिन और अब्दुल अजीज ने यह संगठन बनाया और इन्होंने कोशिश किया कि हम इस पूरे क्षेत्र को अपने कब्जे में कर लेंगे और यहूदियों के खिलाफ काम करेंगे। लेकिन उसके पहले कि मैं ये चाहता हूं एक इवेंट आप सुनो जो बहुत आप लोगों के लिए जरूरी है। जरूरी है उन्नीस सौ सड़सठ का वो युद्ध जो बहुत जरूरी है। सिक्स डे वॉर कहते हैं इसको, सिक्स डेज वॉर, छह दिवसीय युद्ध। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे घटनाक्रम को समझने के लिए। उन्नीस सौ सड़सठ में छह दिन तक युद्ध चला, इसलिए इसको सिक्स डे या छह दिवसीय वो युद्ध कहते हैं। ये युद्ध किन के बीच में चला? ये युद्ध में फिर से इजराइल था और इजराइल पे फिर आक्रमण किया गया। किसकी तरफ से? इजिप्ट की तरफ से, मिस्र की तरफ से आक्रमण किया गया। इसमें जॉर्डन की तरफ से आक्रमण किया गया, इसमें सीरिया की तरफ से आक्रमण किया गया। इस बार इराक शामिल नहीं था, हालांकि बहुत सारे और अरब देश ने इनको पर्दे के पीछे से मदद की थी, पर सीरिया, जॉर्डन और इजिप्ट तीनों ने मिलकर इजराइल पर आक्रमण करा उन्नीस सौ सड़सठ में। इस आक्रमण में छह दिन तक चला, बहुत भीषण युद्ध था, कई जाने गई, बहुत सारा इकोनॉमिक लॉस हुआ, गोला बारूद हर शहर पर बरसाया गया। इस युद्ध में भी इजराइल ने तीनों देशों को एक साथ बहुत बुरी तरह से परास्त किया। तो इजराइल एक ऐसा देश है यहूदियों का, छोटा जहां पॉपुलेशन है यहूदियों की, उसमें टेक्नोलॉजिकल एडवांस मामले में इतना स्ट्रांग है वो, उसकी नीतियों के कारण कि वो देखिए इतने सारे अरब देश से घिरा होने के बाद भी वो युद्ध जीत जाता है। और जीतता है तो ठीक, उसने कितनी जगह पे कब्जा किया। ये जो सीरिया है, इसकी ये जो जगह है, है ना, बहुत ध्यान से सुनिएगा, हम बताते हैं आपको। ये जो सीरिया है, इसकी जो जगह है गोलन हाइट्स, इस गोलन हाइट्स पे उसने कब्जा कर लिया। जितना भी ये पूरा पोर्शन है, ये गोलन हाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा भी जाता है। गोलन हाइट्स कहाँ है? सीरिया में। वो गोलन हाइट्स या उसकी पहाड़ियों पर कब्जा किसने कर लिया? इजराइल ने। सीरिया से जगह छीन ली।
जॉर्डन की अगर बात करें तो ये जो पूरा वेस्ट बैंक है जो मैंने बताया था जॉर्डन नदी के पश्चिमी वाला, ये पूरा जॉर्डन का हिस्सा था, इस पे पूरे पे कब्जा किसने कर लिया? इजराइल ने। उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध में सीरिया से गोलन हाइट्स को छीन लिया गया और कब्जा इजराइल का है। पूरे जॉर्डन से वेस्ट बैंक को छीन लिया गया जॉर्डन नदी के जो पश्चिम में है, और यह भी किसके कब्जे में है? इजराइल में है। यरूशलेम जो था ये पूरा का पूरा किसके कब्जे में आ गया? खास करके पूर्वी हिस्सा भी, पश्चिमी तो इनके पास था, पूरा जेरूसलम किसके पास आ गया? ये आ गया इजराइल के पास। इजिप्ट की बात करूं तो ये जो पूरी जगह है, ये पूरी जगह जो है जिसको सिनाई पेनिनसुला, ये भी किसने छीन लिया? इजराइल ने। साथ में ये जो गाजा पट्टी आप न्यूज में देख रहे हैं, इसी उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध में ये गाजा पट्टी जो मिस्र के पास थी, ये भी किसने छीन ली? इजराइल ने। तो कुल मिला के मिस्र या इजिप्ट से सिनाई पेनिनसुला, हालांकि सिनाई पेनिनसुला 1979 में एक संधि के तहत वापस कर दिया था मिस्र को, जब मिस्र ने इजराइल को एक मान्यता भी दे दी थी। पर फिलहाल के लिए जानिए, ये सिनाई पेनिनसुला और ये गाजा पट्टी दोनों मिस्र से छीनी है इजराइल ने, गोलन हाइट्स सीरिया से और वेस्ट बैंक जॉर्डन से, जेरूसलम जॉर्डन से, ये सब उन्नीस सौ सड़सठ के वॉर के बाद हुआ। तब लगा कि ये सब हो गया, तब यहाँ एक संगठन बनता है और उस संगठन जो है वो संगठन तो और इसके हम कहें कि तीन साल पहले ही बन गया था, बट एक मजबूत संगठन आगे उभर कर आता है जिसका नाम है पीएलओ। आप सुनते हैं उन्नीस सौ चौंसठ में ये बन चुका था, है ना, जिसको अहमद शुकीरी ने बनाया था, पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, है ना, जो फिलिस्तीन लोग हैं उनके मुक्ति एक संगठन कहा जाता है, जो उनके पुनर्वास के लिए काम करना, क्योंकि इस युद्ध में बहुत सारे फिलिस्तीनियों की या तो मौत हो गई और या फिर वो जाकर दूसरी जगह बसने लगे शरणार्थियों के उसमें। तो ये और एक संकट आ गया माइग्रेशन या शरणार्थियों का। तो उस समस्या के कारण इन्होंने एक संगठन बनाया कि हमें उनकी मदद करनी है और जिस भी रास्ते से हो हमें इजराइल को कमजोर करना है। वही जो फिलिस्तीन ऑर्गेनाइजेशन संगठन बनता है। तो फिर क्या हुआ, धीरे धीरे जैसा कि मैंने बताया, एक और मिलिटेंट ग्रुप या जिसको कई देश आतंकवादी संगठन भी घोषित कर चुके हैं और बिल्कुल इस तरह की एक्टिविटी में ये होना भी चाहिए। तो वो कौन सा संगठन है? वो है हमास। हमास जो है एक संगठन बना और उस संगठन ने यहां पर ये जो गाजा पट्टी दिख रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये दो क्षेत्र हैं जहां इन फिलिस्तीनियों का ज्यादा वर्चस्व है, वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी। गाजा पट्टी में कौन एक्टिव है? हमास। जो ये चाहता है हमास संगठन जो उन्नीस सौ सतासी में बना कि पूरी तरह से आर्म्स का इस्तेमाल कर कर हम इसराइल को कमजोर करेंगे। और इसको मदद कौन करते हैं? ईरान इसको मदद करता है। ठीक है, जितने भी अरब देश हैं जनरली इसको मदद करते हैं, फिलिस्तीनियों का ये हित चाहते हैं। दूसरा अगर हम देखें यहाँ वेस्ट बैंक, तो यहां भी एक संगठन है जिसका नाम है फतह संगठन। तो दो संगठन है फिलिस्तीनियों के, एक हमास एक फतह, पर दोनों में बहुत अंतर है। हमास संगठन चाहता है कि हम पूरी तरह से यहां पर गोला बारूद और हमेशा लड़ाई जारी रखें, आतंकवादी गतिविधियों के द्वारा ये इस पर कब्जा करना चाहते हैं। लेकिन अगर फतह की हम बात करें तो फतह जो है वो नॉर्मल यहां पर चाहता है कि जो ओस्लो शांति समझौता है उसको माने। और क्या था ओस्लो शांति समझौता, ये भी आप सुन लीजिए। तो दोनों की पॉलिसी में अंतर है। ओस्लो पीस अकॉर्ड या शांति समझौता उन्नीस सौ तिरानवे में होता है।
नॉर्वे की एक राजधानी है ओस्लो, वहाँ पर बुलाया जाता है इजराइल के उस समय के तात्कालिक प्रधानमंत्री यात्जिक रैबिन को, यित्ज़ाक रेबिन को। तो इजराइल के प्रधानमंत्री यित्ज़ाक रेबिन और पीएलओ के नेता, उस समय जो पीएलओ थे उसके नेता थे यासिर अराफात, दोनों को वहाँ बुलाया जाता है, मध्यस्थता की जाती है कि ये वॉर जो होते हैं इनको हमको रोकना होगा। वो बताऊँगा मैं अभी क्यों इतना इसमें इंटरेस्ट ये लोग ले रहे हैं, क्योंकि अगर सारे के सारे अरब देश हैं वो जनरली किसका साथ देते हैं? फिलिस्तीन का। और ये जो इजराइल है यहूदियों का साथ जनरली कौन देते हैं? ये देते हैं यूरोप के देश। जैसे खास करके अभी भी यूएसए ने बोला है कि हम पूरी सपोर्ट देंगे और उन्होंने कई सपोर्ट अभी तक दे भी चुके हैं। यूरोपियन यूनियन के कई देश हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है, लड़ तो वो हम कभी-कभी हम सोचते हैं ना, टेलीविजन देखते हैं, इसको हमको क्या मतलब, लड़ने दो उनको आपस में, ऐसा नहीं है। इसका फर्क हर देश पे दुनिया के पड़ेगा, क्योंकि लड़ रहे हैं इसराइल और फिलिस्तीन, लेकिन उससे वो क्या रहा है, इसराइल के साथ में कई देश बना लेते हैं एक ग्रुप, फिलिस्तीन के पीछे खड़े हैं सारे अरब देश, 22 अरब देश उसको सपोर्ट कर रहे हैं, ईरान है, कतर है, अब तो सऊदी भी उसकी तरफ बोल रहा है, और सीरिया है, जॉर्डन है, सब कुछ उसकी तरफ है। तो जब दो गुट बनते हैं ना, तब क्लैश होने का डर रहता है और वो बहुत बड़े एक युद्ध में कन्वर्ट हो सकता है। इसीलिए छोटे से छोटा भी अगर कॉन्फ्लिक्ट या युद्ध होता है तो उसको टालने की कोशिश की जाती है बड़े-बड़े लोगों के द्वारा, खास करके जो ऐसे राजनेता हैं जिनका डोमिनेंस है। और फिलहाल पूरा दुनिया हिंदुस्तान की तरफ देख रहा है। क्यों? क्योंकि अगर ये 22 देश कुछ बोलते हैं तो उसको कौन नहीं मानेगा? इजराइल। यूरोपियन यूनियन या अमेरिका बोलता है तो उसको फिलिस्तीन नहीं मानेंगे। ऐसा कौन एक देश है जिसकी दोनों से अच्छे रिश्ते हैं? वो सिर्फ है भारत। तो फिलहाल भारत की तरफ सब देख रहे हैं कि ये मध्यस्थता करे, जैसे चाइना ने बोला हम मध्यस्थता करने को तैयार हैं, लेकिन भरोसा सबसे ज्यादा किस पे है? वो तो भारत पे है। तो भारत अगर मध्यस्थता करता है इसमें, दोनों देश के बड़े-बड़े जो लीडर्स हैं उनको बुला के कहीं भी एक न्यूट्रल प्लेस पे अगर बात करता है, बहुत बड़ी पहल होगी। और वैसे भी भारत का कद बहुत ऊँचा है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें यह देखना पड़ेगा इस पूरे सिस्टम के अंदर कि ये लड़ाई क्यों थी, ये तो आपको समझ में आ गई। ये हमास संगठन कहाँ है? ये यहाँ गाजा पट्टी में। ये फतह संगठन जो है ये यहाँ पर है। तो वो ओस्लो शांति समझौता में यह हुआ था कि आप पूरा युद्ध रोक दीजिए, फिलिस्तीन और इसराइल, ये यहूदी और इनके बीच में जो युद्ध हो रहा है वो पूरा बंद हो जाना चाहिए। और उस युद्ध में अगर बंद हो गया तो जितना भी फिलिस्तीनी क्षेत्र में जगह है, इसराइल कुछ जगह से अपनी सेना हटा लेगा। वहाँ पर फिलिस्तीनियों को स्वायत्त एक सरकार बनाने का परमिशन है कि वो क्षेत्र जो आपको क्षेत्र दिए जाएँगे वहाँ आप कुछ समय के लिए राज कर सकते हैं, मतलब आप हमेशा के लिए वहाँ स्वायत्त अपनी एक सरकार बनाकर राज करें, इससे कभी लड़ाई नहीं होगी। लेकिन कहते हैं कि इसराइल ने बहुत सी जगह से अपने दावे नहीं छोड़े, फिर कहानी शुरू होती है लड़ाई की। और जब वो ओस्लो समझौते के अकॉर्डिंग कुछ दावे नहीं छोड़े तो ये लोग हमास और जो फतह संगठन वाले हैं या पीएलओ जो पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन वाले आदमी लोग हैं, वो चाहते हैं कि इस पे ये इन्होंने दावे नहीं छोड़े, क्योंकि ये चाहता है अपनी एक्सपेंशन पॉलिसी को। तो वो आज भी वो लड़ाई जारी है। इंतिफादा करके दो विद्रोह भी किए इन्होंने बहुत बड़े, जो एक 1987 से लेकर 1993 तक हुआ, दूसरा 2000 से 2005 तक हुआ।
तो ये है पूरी कहानी इनके पीछे लड़ाई की। एक बात और बता दें, हाल ही में 2021 में 2021 में अल अक्सा पे कई इजराइल की तरफ से गोला बारूद वहां दागा गया, तो इन लोगों ने कहा कि इससे हमारी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है। फिर से 2021 में लड़ाई हुई और रिसेंटली अभी 7 अक्टूबर 2023 को जो हुआ, पूरी प्लानिंग के साथ इन्होंने जो आक्रमण किया, बहुत से बच्चे, कॉमन मैन, आम आदमियों को इन्होंने मौत के घाट उतार दिया। तरीका उनका, और एक कुछ वीडियो तो ऐसे थे जैसे एक वुमेन को नेकेड परेड कराया गया, उसमें ट्रक में जीप में रखकर। तो ये मानवता को शर्मसार करने वाली घटनाएं हैं। लड़ाई का अगर मान लीजिए आर्मीज अगर लड़ती, वैसे तो भविष्य में कभी भी ज़िंदगी में कोई भी वायलेंस नहीं होना चाहिए, जनरली शांति से रहने की बात अलग है, लेकिन अगर लड़ाई होती तो उसके भी कुछ रूल्स होते हैं, उसका भी एक तरीका होता है। अगर आप ऐसे कॉमनर्स को लड़ाई में बनाएंगे तो और नफरत पैदा होती है इससे दोनों के अंदर आपस में। और अब देखिए उसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, ये इधर से चला रहे हैं, आम आदमी मर रहा है, ये इधर से चला रहे हैं, यहाँ भी गरीब भूखे बच्चे सब मर रहे हैं। तो दोनों तरफ से इसमें नुकसान हो रहा है, काफ़ी कैजुअलिटीज़ हो रही है। होप कि बहुत जल्दी बंद हो, दुनिया के बड़े प्रभुत्व डोमिनेंस कंट्री इंक्लूडिंग इंडिया, सभी लोग इसमें मध्यस्थ करें और यूएन जल्दी से जल्दी कोई एक्शन ले। एक बात और मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा आपको, इस पूरे लड़ाई के घटनाक्रम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ओस्लो का शांति समझौता ही है। आगे अगर चाहें सब कि ओस्लो के शांति समझौते को मान के और दुनिया के बड़े-बड़े कंट्रीज अगर बैठ कर निगोशिएशन या डायलॉग करें तो उससे ये मामला बस एक वही तरीका है। लेकिन जो संगठन होते हैं उनको लगता है जैसे अभी क्यों अटैक किया, आपको लगता है। मैं अभी बताता हूँ अभी आपको आक्रमण करने के सबसे मुख्य कारण क्या है। सबसे पहला कारण और सबसे मेन रीजन, अमेरिका इस समय इजराइल और ये अरब जो देश है, खास करके सऊदी अरेबिया और यूएई, ये जितने भी देश हैं, इन देशों में मध्यस्थता करवा के इनके रिश्ते सुधार रहा है, इजराइल यहूदी और इस्लामिक कंट्री अरब देश को। तो हमास को ऐसा लगता है कि अगर इनके रिश्ते सुधर गए, और जो कि बहुत अच्छे ट्रैक पे थे, सुधर रहे थे, तो ये कहते हैं यही सबसे मेन मुद्दा है, बाकी सब चीजें एक तरफ। हमास को लगा हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा, गाजा पट्टी के बारे में कोई नहीं सोचेगा अगर इजराइल और इन अरब देशों के रिश्ते सुधरते हैं। और मध्यस्थता यूएस कर रहा था और काफी हद तक सुधर भी रहे थे। ऐसा हो भी रहा था कि ये देश शायद इसको एक मान्यता दे देंगे इजराइल को एक देश की। तो उसी समय देखिए उसने ये आक्रमण किया कि बहुत भीषण अगर आक्रमण या ऐसा कुछ करेंगे, हमास ने जो अटैक किया पांच हजार रॉकेट दागने वाला, ऐसा अगर करेंगे तो मजबूरन इजराइल को हम पे एक्शन लेना पड़ेगा। इजराइल अगर उसको युद्ध में तब्दील करता है तो जितने भी अरब देश थे वो सारे अरब देश अमेरिका से दूर हो जाएंगे, इजराइल से दूर हो जाएंगे, और अमेरिका की जो मध्यस्थता वाली नीति है वो फेल हो जाएगी। यही वो चाहता था और कुछ वैसा ही हो भी रहा है। अब सारे अरब कंट्रीज जो इजराइल के लिए थोड़े सिंपैथेटिक हो रहे थे या जिनके बीच में अच्छे रिश्ते सुधर रहे थे, सब एक तरफ हो गए और सब खड़े हो गए फिलिस्तीन के मुद्दे के पीछे। तो वो जो चाह रहा था वो कहीं कहीं हो रहा है चीजें। देखिए वो बिल्कुल गलत अटैक था, कभी भी ऐसे अटैक नहीं होने चाहिए, लेकिन अब तुरंत इसमें जरूरत है, मैंने कहा ना, हस्तक्षेप करने की यूएन या बड़े-बड़े देशों के द्वारा, और ये खत्म होना चाहिए। तो ये था अभी उसके आक्रमण करने का। कुछ और भी रीजन दिए आक्रमण करने के, जैसे 1973 में भी एक लड़ाई हुई थी, तो कहते हैं उसकी 50वीं वर्षगांठ थी 6 अक्टूबर को, तो वो चाहता था कि ये जो वर्षगांठ है इसको वो इस तरह से मनाए।
तीसरा एक तरीका है, यहाँ इनका यहूदियों का सबसे पवित्र पर्व होता है सिमचेट टोरा। वो सिमचेट टोरा का ये आखिरी दिन था, सबसे आखिरी दिन पवित्र का। तो वो चाहते थे कि जैसे उन्होंने 2021 में वो अल अक्सा पे बम गिराए, तो ये चाहते थे कि जो धार्मिक फेस्टिवल है उसका एक रिटेलिएशन है, बदला लेने के लिए उन्होंने अभी आक्रमण किया। तो ये कुछ रीजन है कि हालिया आक्रमण उसने एकदम से क्यों किया, पर मुख्य रीजन वही है, वो अरब देशों को इसराइल के करीब आने से रोकना चाहता था, जो यूएस की पॉलिसी का हिस्सा था। अपनी तरफ वो उसका ध्यान आकर्षित करवाना चाह रहा था। तो ये वो वजह है फिलहाल इसके इस पर आक्रमण करने की। वजह जो भी है, लेकिन तरीके बहुत गलत थे। तो अब यही है कि कितनी जल्दी यहाँ पीस रिस्टोर होती है और दुनिया फिर से एक शांति की तरफ जाती है, यही आशा है। देखिए, इसीलिए हम भारत को सबसे शांतिप्रिय और विश्वगुरु का दर्जा देते हैं, क्योंकि भारत जनरली बहुत शांतिप्रिय देश है। यहाँ टॉलरेंस है, यहाँ लोगों में बहुत आपस में सब एक साथ सभी त्यौहार मनाते हैं, सभी लोग रहते हैं। यहाँ गौतम बुद्ध जैसे महापुरुष हुए, यहाँ विवेकानंद जी जैसे महापुरुष हुए, स्वामी दयानंद सरस्वती जी जैसे महापुरुष हुए। तो अब अगर वो सब लड़ाई के पीछे सारे देश अगर इंडिया की तरफ देख रहे हैं तो उसका कारण है हमारी जो लेगेसी एंशिएंट हिस्ट्री से अब तक चली आ रही है। और आई होप कि बहुत जल्दी ये सब रुके और सब फिर से शांति बहाल हो, सभी लोग अच्छे से पीस में रहें, बस यही आशा करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you so much.